Class six exercise है fourth D, multiplication of integer. Multiplication of integer क्या है? मल्टीप्लिकेशन हमें पता ही है कि हम किसी भी नंबर को दो को मल्टीप्लाई करें, टू इंटू थ्री जैसे सिक्स होता है, ठीक है, ये पॉजिटिव आ गया। पर अगर minus two into minus three होगा, ये प्लस का सिक्स देगा हमें, क्योंकि साइन देखो, पहली बात तो ये ये one two one three five seven up to seven ये ऑड नंबर्स होते हैं, two four six eight up to seven ये इवन नंबर होते हैं सभी, ठीक है। अगर माइनस की पावर ऑड है, माइनस वन की पावर थ्री, माइनस वन की पावर वन, माइनस वन की पावर फाइव, तो ये आंसर हमें माइनस में देगा। अगर माइनस वन की पावर टू, माइनस वन की पावर फोर इवन है तो आंसर क्या देना, प्लस का वन देगा, ठीक है। अब देखो minus two into minus three, दो इवन थे ना, इवन वन बन गया माइनस और माइनस, दो माइनस के साइन बन गए, मतलब माइनस वन की पावर कितनी बन गई, टू, तो साइन क्या आ गया, प्लस का सिक्स, ठीक है। उसी तरह इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं। Closure property, the product of any two integers always integer, मतलब कि कोई दो नंबर लें उसकी प्रोडक्ट करें वो हमें हमेशा इंटीजर ही देगा। इंटीजर नंबर कौन से होते हैं, जीरो वन टू थ्री, और नेगेटिव वाले भी होते हैं माइनस वन माइनस टू। तो दो नंबर कोई भी ले लो वो हमें इंटीजर में ही आंसर देगा, ठीक है। उसके बाद है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ये है कि A cross B equal to B cross A, मतलब कि अगर मैं टू क्रॉस थ्री लूँ या थ्री क्रॉस टू लूँ, आंसर दोनों के सिक्स है, मतलब कि इसमें ये प्रॉपर्टी ए क्रॉस बी और B cross A, two cross three या थ्री क्रॉस टू, आंसर हमें सिक्स ही देगा, ठीक है। उसके बाद है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में हमें कोई तीन एलिमेंट, आप चाहे कोई भी तीन एलिमेंट ले लो, जैसे A cross B cross C equal to A cross B into C. आप कोई भी तीन नंबर ले लो उसकी मल्टीप्लिकेशन करो, इधर भी कोई तीन सेम ही लेंगे। अगर one into two into three है या one into two into three है, तो देखो आंसर सिक्स इंटू वन या टू इंटू थ्री, ये भी सिक्स इक्वल टू सिक्स ही दे रहा हमें, मतलब कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी इसमें होल्ड करेगी, ठीक है। उसके बाद आता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या आता है, A cross B plus C, मतलब कि कोई एलिमेंट लें टू तो उसको मल्टीप्लाई करें हम थ्री प्लस फोर, तो देखो पहले टू ने थ्री से मल्टीप्लाई होए ना, ये पहले वाले ने इसके साथ, फिर पहले वाले ने दूसरे वाले के साथ, टू इंटू फोर ये होना, two into three six eight, ये कितना बना फोर्टीन। तो आप चाहे सेवन इंटू टू कर लो, ये सेवन बन जाए टू बन जाना, ये भी फोर्टीन आएगा। पर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में हम ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या है, मतलब किसी नंबर को किससे मल्टीप्लाई करें कि वही नंबर वापस मिल जाए। जैसे उसको मान लो टू को हमें किससे मल्टीप्लाई करें हमें वापस टू मिले, वन नहीं होगा, तो मतलब कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या है, वन मल्टीप्लिकेशन की, ठीक है। अगर मल्टीप्लिकेशन बाय जीरो, किसी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करो वो हमें जीरो ही देगा, टू थ्री फोर जितना मर्जी हो, कोई भी इंटीजर, ठीक है। उसी तरह सेम प्रॉपर्टी डिवीजन में, क्लोजर प्रॉपर्टी देखो, थर्टी फाइव बाय सेवन को मैंने किससे किया? डिवाइड थर्टी फाइव को सेवन से किया, कितना आया? फाइव तो हमें इंटीजर ही मिला। ठीक है, उसी तरह आपने एसोसिएटिव चेक करनी कम्यूटेटिव चेक करनी। कईयों में होल्ड भी होगी, कईयों में नहीं भी होगी। ठीक है, उसके बाद जैसे फ़र्स्ट सम है the find the product of minus two into seven minus two को सेवन से मल्टीप्लाई किया, देखो एक पावर नेगेटिव कितनी है, एक है तो माइनस तो बाहर आई है ना। मैंने कहा था कि माइनस वन की पावर अगर वन है थ्री है फाइव है तो उसका आंसर माइनस वन आना। तो देखो माइनस वन एक ही है माइनस ही है तो माइनस फोर्टी नाइन उसी तरह एट इंटू माइनस सेवन ये कितना है ना माइनस फिफ्टी सिक्स इस तरह चेक करना। दूसरे में देखो thirteen minus thirteen into minus two ये कितना बना? ट्वेंटी सिक्स प्लस का बनेगा क्योंकि minus one the power two okay.